अब हम सिखेंगे कैलिग्राफी का बैसिक, बैसिक पैटन बनाने के लिए आपको नीव को 45 डिग्री में हमेशा रखना होगा, इस तरीकी से शुरुआत करना होगी, ये देखी फिर से हैड बनाते हुए ब्रॉट करना है और टेल निकालना है, अगें सेम प्रोसेस हम करेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा, ये देखिए ब्रॉट करते हुए टेल निकालना है, हम यही प्रक्रिया बार बार करेंगे जाए ताकि हमारी प्रैट्पीस हो जाए, देखिए हमने पैन को 45 डिक्री में रखा है, अब हम सेकेंड लाइन स्टार्ट करेंगे, इसमें हम नए तरीके से कर रहे हैं, हम हलका सा उसमें कर्व देगे, बहुत लाइट सा, आप देखिए, स्टाइल वह ही है, बत हलका सा कर्व दिया हमने, यह देखिए, तीसरा स्टाइल, हमने इसको सेम अपोजिट डारेक्शन में करा है, हलका सा कर्व देन दिया है, पर पहले वाले से अपोजिट है, आप प्रैक्टिस करेंगे, तो आपको बहुत सुन्दर बनाना आ जाएगा, अब हम फोर्थ इस्टाइल सिखेंगे, इसमें हम सेम करेंगे, और हलका सा कर्व देंगे, यह देखिए, एक नए डिजाइन बन गया, अब हम फिफ्ट स्टेप देखेंगे, यह देखिए, हमने उपर जो थर्ड लाइन में किया था, उसे को रिपिट किया है, बट इसको हम लोगों ने पास पास बनाया, तवेस देखिए, यदेखिए, यदेखिए, यदे के, तो देखिए बच्चो इस तरीके से हमारे पैटर्स बनके रैडी हैं अब हम अपनी नेक्ट क्लास में इस तरह के अलफाबेट से केंगे